हेलो, आप कैसे हैं बच्चों? अभी इस वीडियो में हम संख्या उनतीस का divide करने वाले हैं, किसमें? सोलह में। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, सोलह divide उनतीस या सोलह बटे उनतीस। देखिए, उनतीस का divide हम कब कर पाते हैं? जब दिए गए संख्या इससे बड़ा हो। क्या ये उनतीस से बड़ा है? आप कहेंगे नहीं है। तो हम क्या करेंगे, पॉइंट लेंगे, इसके साथ जीरो लिख देंगे। अब उनतीस से बड़ा है, यस। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा कि हमारे divide की शुरुआत कैसे करनी चाहिए। अब क्या करें, देखिए उनतीस का divide करने के लिए इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि एक सौ साठ से बड़ा ना आए। लगाओ दिमाग, सोचो। <clears throat> तो हमने सोचा कि जब हम उनतीस को गुणा करते हैं किससे, पाँच से, तो कितना आता है, नौ पंजा पैंतालीस, चार क्रिया आ गया, दस चार चौदह, ठीक है, तो भाग गया कितना, पाँच बार आ गया एक सौ पैंतालीस। फिर हमने इसको घटाया, कितना आ गया, पाँच और आपका एक। ध्यान रखें घटाने पर जो संख्या आई वो आपका उनतीस से छोटी है, यस, इसका मतलब divide सही किया। क्योंकि पॉइंट लगा रखा है, ध्यान रखा पॉइंट एक बार ही लगाना, उसके बाद घटाते जो संख्या आई इसके साथ जीरो लिख देंगे। फिर divide कितनी बार हो रहा है, पाँच बार, ठीक है। फिर हमने घटाया कितना आ गया, पाँच, पॉइंट लगा रखा है, जीरो आ जाएगा। इस प्रकार से divide चलता रहेगा। ये आपका भागफल है जो कि हम अपना इसके इक्वल टू लिखते हैं, यानी आपका answer है। ओके, तो इस तरीके से हमने एक divide करना समझा। तो अभी हमने सैंतीस का divide करना है किसमें, सोलह में। इसको ऐसे लिख सकते हैं, सोलह divide सैंतीस या सोलह बटे सैंतीस। सैंतीस का हम divide कब कर पाते हैं, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। क्या ये बड़ी है, नहीं है, तो क्या करेंगे, पॉइंट लेंगे, जीरो लिख देंगे। अब बड़ी है, यस, तो सैंतीस को एक से लेकर नौ तक हम कौन सी संख्या से गुणा करें कि एक सौ साठ से बड़ा ना है। लगाओ दिमाग। तो जैसे हमने सैंतीस को गुणा किया चार से, ठीक है, यहाँ पे सात चौक अट्ठाईस, दो के लिए आ गया बारह और दो चौदह, तो भाग कितने बार गया आपका, चार बार आ रहा है एक सौ अड़तालीस। यदि इसको हम पाँच से गुणा करेंगे तो एक सौ साठ से बड़ा आ रहा है, ठीक है। तो ऐसा है जो हमें अपना divide का शुरुआत करना होता है। यदि ये चीज़ आपको क्लियर है तो आपको समझे कि divide आसान हो गया। फिर हमने इसको घटाना होता है, कितना आ गया, दो और एक। घटाने पर जो संख्या आई वो हमेशा छोटी रहेगी, किससे, जिस संख्या का divide किया है, किसका divide किया है, सैंतीस का, तो आप देख सकते हैं सैंतीस से छोटी है, पॉइंट लगा रखा है, जीरो लिख दो। अब सैंतीस को जैसे हम किससे गुणा करते हैं, तीन से, सात इक्कीस, दो के लिए चला गया, नौ दो ग्यारह, तो भाग गया कितना, तीन बार, कितना आ गया, एक सौ ग्यारह। फिर हम इसको घटाएंगे, इस प्रकार से divide ये आपका आगे चलता रहेगा। ध्यान क्या रखना है, घटाते जो संख्या आएगी पॉइंट लगा रखा है तो उसके साथ जीरो लिखते चलेंगे। ये आपका answer है जीरो पॉइंट फोर थ्री।
तो बच्चों अभी हमने फोर का divide करना है किसमें, वन सिक्स में। इसको ऐसे लिख सकते हैं वन सिक्स divide फोर या one six by four. Yes, four का divide हम कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। एक अंक की संख्या तो पहले एक अंक के साथ तुलना करना है। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें अपने divide की शुरुआत कैसे करनी है। सबसे ज़्यादा गलती यहीं होती है। बड़ी है नहीं है तो फिर अगला अंक शामिल कर लो। अब बड़ी है, यस, divide करने की शुरुआत करेंगे कैसे, चार का पहाड़ा कितनी बार लेंगे, सोलह से बढ़ाना है। लगाओ दिमाग, तो एक चौक चौक, बे चौक आठ, तीन चौक बारह, चार सौ सोलह, भाग गया चार बार आ गया सोलह, फिर हमने घटाया जीरो आ गया, जीरो आ गया, आगे कोई भी अंक नहीं, मतलब divide कंप्लीट हो गया। ये आपका भागफल है जो कि हम इसके इक्वल टू में लिखते हैं। Surendra Khilery YouTube पर सर्च करो। तो बच्चों अभी इसमें हमने संख्या पैंतालीस का divide करना है किसमें, सोलह में। इसको आप ऐसे लिख सकते हैं सोलह divide पैंतालीस, या इसको ऐसे भिन्न के रूप, फ्रैक्शन के रूप में भी लिख सकते हैं। पैंतालीस का divide हम कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। तो यहाँ पे हम पहले सर्वप्रथम यह सीखने का प्रयास करते हैं कि अपने divide की शुरुआत कैसे करनी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। यह क्लियर हो गया मतलब divide आपके लिए आसान हो गया। क्या ये पैंतालीस से बड़ा है, नहीं है, तो पॉइंट लेंगे, ज़ीरो लिख देंगे। अब पैंतालीस से बड़ा है, यस, divide करना शुरू करते हैं। कैसे, पैंतालीस को एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि एक सौ साठ से बड़ा नहीं आए। लगाओ दिमाग, जो जैसे हमने पैंतालीस को गुणा किया किससे, तीन से, ठीक है, पाँच थ्री पंद्रह, बारह और एक तेरह, एक सौ पैंतीस आ गया। भाग गया कितना, तीन बार। फिर हमने इसको घटाना रहता है, कितना आ गया, पाँच दो। ध्यान रखें घटाने पर जो संख्या आई है वो आपकी पैंतालीस से छोटी है, यस, इसका मतलब divide सही किया है। पॉइंट लगा रखा है, जीरो लिख देंगे। अब इसको जैसे हम किससे गुणा करते हैं, पाँच से, <clears throat> कितना आ गया, पच्चीस दो करिए आगे बीस दो बाईस। फिर हम इसको माइनस करेंगे, कितना आ गया, पॉइंट लगा रखा जीरो आ जाएगा। फिर आपका कितनी बार जाएगा, पाँच, ये पाँच पाँच ऐसे अब आपका आगे चलता रहेगा, ठीक है। फिर घटाएंगे और फिर ये आपका आएगा, ये आपका answer है, यानी भागफल है कितना आ रहा है, zero point three five five. Okay, धन्यवाद बच्चों। अभी इस video में हमने सोलह में छप्पन का भाग कैसे दें, या इसको ऐसे भिन्न के रूप में भी लिख सकते हैं, सोलह बट्टे छप्पन, छप्पन का divide कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। तो यहाँ पर सर्वप्रथम हम अपना divide की शुरुआत कैसे करनी है इस पॉइंट को ध्यान से समझने का प्रयास करते हैं। यदि ये आपके लिए क्लियर है तो आपके लिए divide करना आसान हो जाएगा। ये बड़ी नहीं है तो क्या करते हैं, पॉइंट लेते हैं, ज़ीरो लिख देते हैं। अब बड़ी है, यस, तो divide करने की शुरुआत करते हैं। कैसे, इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि एक सौ साठ से बड़ा नहीं आए। लगाओ दिमाग, तो हमने छप्पन को गुणा किया किससे, दो से, ठीक है। तो कितना आ गया? एक सौ बारह आ रहा है, ठीक है। तो भाग गया कितना? दो बार। यदि छप्पन को हम तीन से गुणा कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि इससे बड़ा आ रहा है, इसीलिए हमने तीन को नहीं लिया, किसको लिया? दो को। यह भी है जो आप साथ ही साथ समझते चलें कि यहाँ पर मैं दो ले रहा हूँ तो वो पूरा विश्लेषण करके ले रहा हूँ, ऐसा नहीं कि अंदाजे से दो ले लिया। फिर हमने घटाया कितना आ गया? आठ, और एक उधार दे चुका है इसीलिए यहाँ पर कितना है? चार, हाँ, पाँच है, पाँच में से एक गया चार आ गया, ये कहना चाह रहा हूँ। पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे। कितना बन गया? चार सौ अस्सी। अब हम इसको कौन सी संख्या से गुणा करें कि इससे बड़ा नहीं आए, लगाओ दिमाग। तो जैसे हमने इसको गुणा किया किससे? नौ से, तो इससे बड़ा आ रहा है, आठ से गुणा करते हैं तो आपका आठ संग अड़तालीस, चार के लिए आ गया चालीस और चार चौवालीस। फिर हमने इसको घटाना है, फिर घटाते जो संख्या आएगी, पॉइंट हमेशा ध्यान रखें एक बार ही लगाना है, उसके बाद घटाते जो संख्या आएगी उसके साथ एक ज़ीरो लिखते जाएंगे। और घटाने पर जो संख्या आई है उसको कैसे जांच करें कि आपने divide सही किया है। घटाने पर जो संख्या है वो आपकी छप्पन से कम रहेगी। जैसे यहाँ पे हमने घटाया, यानी इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कितना आपका अड़तालीस है, जो कि छप्पन से कम है। सिमिलरली इसके बीच का भी जो अंतर है वो छप्पन से कम है। ये आपका answer है जो कि हम अपना इसके इक्वल टू में लिखते हैं। कितना आ रहा है यहाँ पर आपका दो और तीन पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे। तो बच्चों सोलह में आठ सौ ग्यारह का divide kaise kareं, यह स्टेप बाय स्टेप समझेंगे बिल्कुल आसान तरीके से। तो इस video को ध्यान से समझने का प्रयास करें। देखिए आठ सौ ग्यारह का divide हम कब कर पाएंगे? जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। क्या ये बड़ी है? नहीं है तो क्या करेंगे? पॉइंट लेंगे, जीरो लिख देंगे। अब बड़ी है, अभी भी नहीं है, पॉइंट लेने के बाद भी, तो आपका divide कितनी बार होगा? जीरो बार होगा। तो यहाँ पे हमने स्टेप फर्स्ट में क्या कोशिश किया कि divide की शुरुआत kaise kareं, ठीक है। तो divide हो गया कितना? जीरो बार, यहाँ जीरो आ रहा है। फिर हमने इसको घटाना है, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे। हमेशा ध्यान रखिए पॉइंट एक बार ही लगाना, उसके बाद घटाते जो संख्या आएगी इसके साथ जीरो लिखते जाएंगे। इसको आप स्टेप सेकंड बोल सकते हैं। सेकंड में क्या किया, घटाया, पॉइंट लगा रखा है तो इसके साथ जीरो लिख दिया। कितना बन गया? सोलह सौ। अब divide हो रहा है कितना आपका? एक बार, यानी आठ सौ ग्यारह को हमने एक से लेकर नौ तक संख्या से गुणा करना है कि सोलह सौ से बढ़ाना है, less than one six double zero हमें मिले। तो आठ सौ ग्यारह को एक से गुणा करते हैं कितना आएगा? आठ सौ ग्यारह आएगा। दो से गुणा करते हैं तो सोलह सौ से बड़ा आ रहा है, इसीलिए हमने दो को नहीं लिया। फिर हमने घटाया, कितना आ गया? नौ आठ और सात। फिर वही पॉइंट लगा रखा है तो ज़ीरो लिख देंगे। इस प्रकार से ये स्टेप है जो आगे आपके रिपीट होते जाएँगे और आपका divide आगे चलता जाएगा। ये आपका क्या है answer. इसको देखिए ऐसे हम भिन्न के रूप में भी लिख सकते हैं। ये जो आपका answer आया कितना ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, जो कि अपना इस फ्रैक्शन के इक्वल टू लिखते हैं। तो बच्चों अभी इस video में हम 178 में 2 का divide करेंगे, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं 178 बाई टू। टू का divide हम कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। इसको स्टेप फर्स्ट बोल सकते हैं आप, जिसमें हम यह क्लियर करने का कोशिश कर रहे हैं कि हमें divide की शुरुआत कैसे करनी है। तो एक अंक की संख्या तो एक अंक के साथ तुलना करो, क्या ये दो से बड़ा है? नहीं है। अगला अंक शामिल कर लो, अब दो से बड़ा है, यस। Divide शुरू करते हैं। दो का टेबल कितनी बार लें कि सत्रह से बड़ा ना आए। चलिए लेते हैं। एक दो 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 चार, तीन दो छः, चार दो आठ, पाँच दो दस, छः दो बारह, सात दो चौदह, आठ दो सोलह, नौ दो अठारह। नौ बार लिया, सत्रह से बड़ा आ गया, लेकिन आठ बार लेते हैं तो भाग गया आठ बार, कितना आता है सोलह। फिर हमने घटाया, एक आ गया। इसको स्टेप सेकंड बोल सकते हैं। स्टेप सेकंड में क्या करना है, घटाना है और ऊपर से एक अंक यहाँ नीचे ले आएंगे, कितना बन गया अट्ठारह। फिर जैसे हमने नौ बार लिया टेबल, कितना आ जाएगा अट्ठारह, फिर घटाया जीरो आ गया। ये आपका क्या है answer है, यानी भागफल है। इसके इक्वल टू में अपना answer लिखते हैं। ओके, आसान है। चलो बच्चों कैसे हैं, अभी इस video में हम 178 में 34 का divide kaise kareं, या इसको हम ऐसे भिन्न के रूप में यानी फ्रैक्शन के रूप में भी लिख सकते हैं। video बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है तो इसको ध्यान से देखिए। आप जानते हैं कि स्टेप फर्स्ट में हम क्या करते हैं कि इसका divide का शुरुआत kaise करें, किसी भी संख्या का आप divide की शुरुआत kaise करेंगे, इस, इसको हम समझने का प्रयास करते हैं, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। तो हम चौंतीस का divide कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या चौंतीस से बड़ी हो। दो अंक की संख्या दो अंक के साथ तुलना करो, क्या चौंतीस से बड़ा है? देखिए दो अंक की संख्या चौंतीस से बड़ी हो सकती है, यस, जैसे पैंतीस हो गया, छत्तीस हो गया, अंठानवे हो गया, निन्यानवे हो गया, क्या ये बड़ी है? नहीं है, तो अगला अंक शामिल करेंगे। ठीक है, अब क्या करना है, ये बड़ा आ गया तो इसको divide करने की शुरुआत करेंगे। कैसे, इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि एक सौ अठहत्तर से बड़ा ना आए। लगाओ दिमाग। तो हमने जैसे चौंतीस को गुणा किया किससे, हमने इसको गुणा किया चार से, कितना आ गया चार सौ सोलह, एक चल गया बारह और एक तेरह। फिर हमने इसको गुणा किया जैसे पाँच से, चार पंजा बीस, दो के लिए आ गया पंद्रह और दो सत्रह। तो यहाँ पे पाँच को जब गुणा करते हैं तो वन सेवेंटी एट के बिल्कुल नज़दीक पहुँच गया, यानी अब छः से गुणा करेंगे तो इससे बड़ा आ जाएगा। तो हमने किसको लेना है, पाँच को। तो आ गया पाँच बार एक सौ सत्तर आ गया। फिर हमने घटाया आठ आ गया। आगे जब कोई भी अंक नहीं रहता है तो हम क्या करते हैं, पॉइंट लेते हैं, जीरो लिख दें। इसको आप स्टेप सेकंड बोल सकते हैं। फर्स्ट स्टेप में divide की शुरुआत की, सेकंड स्टेप में क्या करना है, घटाना है, पॉइंट लगा रखा है तो इसके साथ जीरो लिख देंगे। ये सेकंड स्टेप है जब आप बार बार रिपीट होता रहेगा। कैसे अभी हम समझ लेंगे। इसको जैसे दो से गुणा करते हैं कितना आ जाता है सिक्सटी एट, फिर हमने माइनस किया कितना आ गया आपका बारह, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो आ जाएगा। ये देखिए सेम टू सेम यहाँ भी रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने अपने divide को दो स्टेप में समझने का प्रयास किया। फिर इसको कौन सी संख्या से गुणा करें कि इससे बड़ा ना आए, ऐसे divide चलता रहे। ये आपका answer है जो कि हम अपना इसके इक्वल टू में लिखते हैं। तो अभी हमने संख्या सत्रह में तीन सौ चौदह का divide kaise kare ये समझना है। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं सत्रह बट्टे तीन सौ चौदह। तीन सौ चौदह का divide हम कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। तो यहाँ पे इसको स्टेप फर्स्ट कह सकते हैं, जिसमें हम यह सीखेंगे कि अपना divide की शुरुआत कैसे करनी है। क्या ये बड़ी है, नहीं है, पॉइंट लेंगे जीरो लिख देंगे। अब बड़ी अभी भी नहीं है, देखिए पॉइंट लेने के बाद भी बड़ी नहीं आती है, तो फिर divide कितनी बार होता है, हमेशा ध्यान रखिए जीरो बार होता है। पॉइंट लेने के बाद हम केवल एक जीरो लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है बड़ी नहीं आए तो एक जीरो लिख दो, और ऐसा नहीं करना है। तो किससे गुणा किया, जीरो से, तो भाग गया जीरो, और क्या आ रहा है जीरो, यहाँ लिखते हैं और इसको घटाना होता है। अब इसको स्टेप सेकंड समझेंगे हम कैसे, क्या किया इसमें हमने घटाया, पॉइंट लगा रखा है तो इसके साथ जीरो लिख देंगे। अब ये जो स्टेप सेकंड है ये आपका आगे बार बार रिपीट होता रहेगा, ठीक है। अब हमने क्या करना है, देखिए बिल्कुल सिंपल है, ये आपका इससे बड़ा आ गया, तो इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि सत्रह सौ से बड़ा नहीं आए। लगाओ दिमाग। इसको जैसे हमने पाँच से गुणा किया, किससे, पाँच से, चारों पंजा बीस, दो के लिए चला गया, पाँच दो सात, पाँच थ्री पंद्रह। फिर हमने इसको घटाना है, यानी जैसे यहाँ किया था वैसे यहाँ करेंगे। क्या करेंगे, घटाएंगे और पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे, ठीक है। फिर इसको जैसे हम किससे गुणा करते हैं, चार से, चार सौ सोलह, एक के लिए चला गया, चार एक पाँच, चार थ्री बारह, फिर घटाएंगे। ये आपका answer आ गया जो कि हम अपना इसके इक्वल टू में लिखते हैं।
तो बच्चों अभी हमने चार का divide करना है किसमें, सत्रह में। इसको ऐसे लिख सकते हैं सत्रह divide चार, या ऐसे भिन्न के रूप में भी लिख सकते हैं। चार का divide हम कब कर पाते हैं, जब दिया गया संख्या इससे बड़ा हो। तो आप इसको स्टेप फर्स्ट कह दो, जिसमें हम क्या सीखेंगे कि अपने divide की शुरुआत कैसे करनी है। एक अंक की संख्या तो एक अंक के साथ तुलना करो, क्या ये चार से बड़ा है? बड़ा है नहीं, अगला अंक शामिल करना पड़ेगा। अब चार से बड़ा है, यस। अब हम चार का टेबल कितनी बार लें कि सत्रह से बड़ा ना है, लगाओ दिमाग। तो एक चौक चौक बे चौक आठ, तीन चौक बारह, चार सौ सोलह, पाँच चौक बीस, पाँच बार लिया इससे बड़ा गया, लेकिन चार बार लेते हैं तो भाग गया चार बार आ गया सोलह। अब स्टेप सेकंड करेंगे, इसमें क्या करना है, इसको घटाना है, और यहाँ जब कोई अंक नहीं है तो पॉइंट लेंगे, इसके साथ जीरो लिख देंगे। divide हो गया दो बार, कितना आ गया आठ, फिर माइनस किया दो आ गया। अभी एक स्टेप जो सेकंड ये बार बार रिपीट होंगे, माइनस करेंगे, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे। divide हो गया पाँच बार, कितना आ गया बीस, फिर हमने माइनस करना है जीरो आ गया। तो ये आपका क्या है, answer है, जो कि इसके इक्वल टू में लिखते हैं। ओके, आसान है। अभी हमने पाँच का divide करना है सत्रह में, इसको ऐसे लिख सकते हैं सत्रह divide पाँच या सत्रह बटे पाँच। पाँच का divide हम कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या ऐसे बड़ी हो। इसको आप स्टेप फर्स्ट कह सकते हैं, जिसमें क्या करेंगे, अपने divide की शुरुआत कैसे करनी है यह समझने का प्रयास करेंगे। तो एक अंक की संख्या तो एक अंक के साथ तुलना कर लो, क्या ये पाँच से बड़ी है? नहीं है, तो फिर अगला अंक शामिल करो। अब बड़ी है, यस। चलिए divide करने की शुरुआत करते हैं। पाँच का पहाड़ा कितनी बार लें कि सत्रह से बड़ा ना आए, तो एक पंजो पंजो, बे पंजा दा, तीन पंजा पंद्रह, चार पंजा बीस, चार बार लिया इससे बड़ा आ गया, लेकिन तीन बार लिया तो भाग गया तीन बार, कितना आ रहा है पंद्रह। अब हम करेंगे अपना नेक्स्ट स्टेप, जिसको हम सेकंड स्टेप बोल सकते हैं। ये आगे अब यही सेकंड स्टेप बार बार रिपीट होगा, जिसमें क्या करना है, घटाना है। कितना आ गया दो। यहाँ जब कोई भी डिजिट नहीं रहता है तो ऐसी स्थिति में पॉइंट लेते हैं, इसके साथ जीरो लिख देते हैं। देखिए चार बार भाग गया, कितना आ गया बीस। फिर वही क्या किया था हमने, यहाँ घटाया था तो यहाँ भी घटाना है, आ गया जीरो। ये आपका answer है, जो कि इसके इक्वल टू में लिखते हैं। हमें आठ का divide करना है किसमें, सत्रह में। इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, सत्रह divide आठ या सत्रह बट्टे आठ। यस, आठ का divide हम कब कर पाएंगे, जब दिया गया संख्या इससे बड़ा हो। इसको आप स्टेप फर्स्ट कह सकते हैं, जिसमें क्या करना है, आपने divide की शुरुआत कैसे करनी है यह सीखने का प्रयास करना है, ठीक है।
तो यदि एक अंक की संख्या तो एक अंक के साथ तुलना करो, क्या ये आठ से बड़ा है? नहीं है, अगला अंक शामिल कर लो। अब आठ से बड़ा है, यस। अब आठ का पहाड़ा कितनी बार लें कि सत्रह से बड़ा ना आए। लगाओ दिमाग, एक आठ आठ बे आठ होड़ है, तीन आठ चौबीस, तीन बार लिया सत्रह से बड़ा गया, लेकिन दो बार लेते हैं तो भाग गया दो बार, कितना आता है सोलह। फिर हमने इसको घटाना है, कितना आ रहा है एक। अब आगे divide करने के लिए इसको स्टेप सेकंड बोल सकते हैं, जिसमें क्या किया हमने, घटाया। क्या किया, घटाया। और घटाते जो संख्या आती है इसके साथ यदि कोई ऊपर यहाँ अंक रहता है तो उसको नीचे लाते हैं, यदि यहाँ कोई अंक नहीं है ऐसी स्थिति में पॉइंट लेते हैं और इसके साथ जीरो लिख देते हैं। divide हो गया, एक बार कितना आ गया आठ। फिर वही आपका अब आगे ये जो स्टेप सेकंड ये बार बार रिपीट होगा। इसमें क्या किया हमने, घटाया, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो आ जाएगा। दो बार कितना आ गया सोलह। फिर वही घटाना है। तो बच्चों अभी इस वीडियो में हम संख्या तेरह का divide करने वाले हैं, किसमें, वन एटी नाइन में। इसको ऐसे लिख सकते हैं वन एटी नाइन divide, या ऐसे भिन्न के रूप में भी लिख सकते हैं। तेरह का divide हम कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। यदि दो अंक की संख्या दो अंक के साथ तुलना करूँ, क्या तेरह से बड़ी है? यस। इसको स्टेप फर्स्ट बोल दो, जिसमें हमें क्या करना है, divide की शुरुआत कैसे करें यह समझने का प्रयास करना है। अब हम तेरह का पहाड़ा कितनी बार लें या इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि अट्ठारह से बड़ा ना आए। लगाओ दिमाग, जैसे तेरह को हम एक से गुणा करते हैं कितना आता है तेरह, तेरह यदि हम दो से गुणा करते हैं कितना आ जाता है छब्बीस, अट्ठारह से बड़ा इसीलिए हमने इसको नहीं लिया। किसको लिया, इसको। भाग गया एक बार कितना गया तेरह, माइनस किया कितना आ रहा है पाँच, ऊपर से हम एक अंक यहाँ नीचे ले आते हैं। इसको आप स्टेप सेकंड बोल सकते हैं। आगे यही स्टेप आपका रिपीट होता रहेगा, जिसमें करना क्या है, घटाना है और ऊपर से एक अंक नीचे लाएंगे। यदि ऊपर कोई अंक नहीं रहता है तो क्या करेंगे, पॉइंट लेते हैं और जीरो लिखते हैं। अब हमने इसको कौन सी संख्या से गुणा करें कि इससे बड़ा नहीं आए, लगाओ दिमाग। तो हमने इसको गुणा किया चार से, कितना गया तेरह चौक बावन, यानी तेरह का पहाड़ा चार बार लेते हैं, बावन आ गया। फिर माइनस किया कितना आ गया सात। अब वही पॉइंट लेंगे जीरो, इसको जैसे हम पाँच से गुणा करते हैं यानी पाँच बार पहाड़ा लेते हैं, तेरह पंजू पैंसठ, फिर हमने माइनस करना है, पॉइंट लगा रखा है जीरो आ जाएगा। इस प्रकार से है जो ये आपका divide आगे चलता रहेगा। ये आपका answer आ गया जो कि हम अपना इस फ्रैक्शन के इक्वल टू में लिखते हैं। ओके, आसान है। संख्या बारह का divide करेंगे किसमें, अट्ठारह में। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी तो इस video को ध्यान से देखिए। इसको ऐसे लिख सकते हैं अट्ठारह बट्टे बारह। क्योंकि जो divide के चिन्ह के बाद लिखी संख्या इसका divide करना होता है किसमें, इससे पहले लिखी हुई संख्या में। स्टेप फर्स्ट, आपने divide की शुरुआत kaise kare, बारह का divide कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो।
दो अंक की संख्या दो अंक के साथ तुलना कर लो, क्या यह बारह से बड़ी है? यस, तो divide करना शुरू करते हैं। बारह का पहाड़ा कितनी बार लें कि अट्ठारह से बड़ा नहीं है। देखिए बारह का पहाड़ा लिया हमने एक बार, कितना आ रहा है? बारह, माइनस किया कितना आ गया आपका? छः। अब यहाँ अंक कोई अंक नहीं रहता है तो क्या करते हैं, इसको स्टेप सेकंड बोल सकते हैं, ठीक है, जिसमें क्या क्या घटाया, जो संख्या आई इसको देखना है क्या ये बारह से छोटी है, यस, इसका मतलब divide हमने सही किया है। ओके, जिस संख्या का divide कर रहे हैं उससे छोटी मिलेगी घटाने पर संख्या आ रही है। अब यदि कोई यहाँ अंक होता है तो उसको नीचे ले आते हैं, यदि यहाँ कोई अंक नहीं है ऐसी स्थिति में पॉइंट लेते हैं और इसके साथ जीरो लिख देते हैं। हो गया भाग पाँच बार, कितना आ गया? साठ, माइनस किया जीरो आ गया। ये आपका answer है यानी भागफल है। इसके बराबर हम अपना क्या लिखते हैं, answer लिखते हैं। ओके, आसान है। संख्या तेईस का divide कैसे करना है अट्ठारह में, इसको ऐसे लिख सकते हैं अट्ठारह divide तेईस या अट्ठारह बटे तेईस। तेईस का divide हम कब कर पाते हैं, जब दिए गए संख्या इससे बड़ा हो। तो इसको आप ऐसे समझेंगे कि स्टेप फर्स्ट, जिसमें हम यह सीखेंगे कि अपना divide की शुरुआत कैसे करनी है। क्या ये तेईस से बड़ी है? नहीं है, तो क्या करेंगे, पॉइंट लेंगे, जीरो लिख देंगे। अब तेईस से बड़ी है, यस, तो divide करना शुरू करते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि एक सौ अस्सी से बढ़ाना है। लगाओ दिमाग। तो तेईस को हमने जैसे <clears throat> गुणा किया किससे, इसको हमने जैसे आठ से गुणा किया तो तीन आठ चौबीस, दो के लिए आ गया सोलह और दो अट्ठारह। ये तो आपका इससे बड़ा आ रहा है आठ को लेने पर, लेकिन इसको जब हम सात से गुणा करते हैं तो कितना आ गया, सात इक्कीस, दो के लिए आ गया चौदह और दो सोलह, कितना आ गया वन सिक्सटी वन आ गया। अब इसको आगे हम क्या करेंगे, स्टेप सेकंड में समझेंगे, जिसमें करना है क्या, इसको घटाना है। घटाते कितना आ रहा आपका नौ और एक, ठीक है। अब चूंकि पॉइंट लगा रखा है तो हम इसके साथ जीरो लिखेंगे, तो इसको आप स्टेप सेकंड कह सकते हैं। और आगे अब यही आपका स्टेप सेकंड बार बार रिपीट होगा, ठीक है। अब की बार कितनी बार divide हो गया, आठ बार, कितना आ गया वन एटी फोर। फिर हमने इसको घटा दिया, कितना आ गया सिक्स, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो आ जाएगा। समझे, ये step same to same repeat होता रहेगा और आगे divide चलता रहेगा। ये आपका answer है यानी भागफल है। YouTube पर Surendra Khilery सर्च करो। बच्चों अभी इसमें 18 में संख्या दो का divide kaise kare, या इसको हम अट्ठारह बटे दो ऐसे भी लिख सकते हैं। दो का divide कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। तो यहाँ पे हमने क्या समझना है स्टेप फर्स्ट में कि अपने divide की शुरुआत kaise kare. यदि ये पॉइंट आपको क्लियर है तो divide करना आपके लिए बिल्कुल आसान है। यदि एक अंक की संख्या तो एक अंक के साथ तुलना करो, क्या यह है दो से बड़ा है, नहीं है, तो फिर अगला अंक शामिल करो। अब दो से बड़ा है, यस, तो दो का divide करना शुरू करते हैं। दो का पहाड़ा, दो का टेबल कितनी बार लें कि अट्ठारह से बड़ा ना आए। चलिए लेते हैं, एक दो दो, दो चार, तीन दो छः, चार दो आठ, पाँच दो दस, छः दो बारह, सात दो चौदह, आठ दो सोलह, नौ दो अठारह, भाग गया कितना, नौ और आ गया अट्ठारह, फिर माइनस किया जीरो आ रहा है। तो ये आपका क्या है, answer यानी भागफल है, जो कि इसके इक्वल टू में लिखते हैं। तीन का divide करने वाले हैं किसमें, अट्ठारह में, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं अट्ठारह divide तीन, स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल आसान तरीका है, ऐसे भिन्न के रूप में भी लिख सकते हैं। स्टेप फर्स्ट, इसमें हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि अपने तीन का divide की शुरुआत kaise kare या किसी भी संख्या के divide की शुरुआत कैसे करनी है। तो तीन का divide कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। जितने अंक की संख्या, एक अंक की संख्या तो एक अंक के साथ तुलना करो, क्या ये तीन से बड़ा है, नहीं है, तो अगला अंक शामिल कर लो। अब तीन से बड़ा है, यस, तो divide करना शुरू करते हैं। तीन का पहाड़ा, तीन का टेबल कितनी बार लें कि अट्ठारह से बड़ा ना है। चलिए टेबल लिखते हैं, एक त्री त्री, बे त्री छः, तीन तीन नौ, चार त्री बारह, पाँच त्री पंद्रह, छः त्री अट्ठारह, छः बार लिया, कितनी बार, छः बार, तो आपका अट्ठारह मिल गया। फिर माइनस किया, जीरो आ गया, जीरो आ गया, आगे कोई भी यहाँ अंक नहीं है, divide कंप्लीट हो गया। ये आपका answer है जो कि हम इसके इक्वल टू में लिखते हैं। तो अभी हमने संख्या तेरह का divide करना है किसमें, उन्नीस में। इसको ऐसे लिख सकते हैं उन्नीस divide तेरह या उन्नीस बट्टे तेरह। स्टेप फर्स्ट, इसमें हम यह समझेंगे कि अपने divide की शुरुआत कैसे करनी है। तेरह का divide कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। तुलना करो, क्या बड़ी है, यस, divide करना शुरू करते हैं। कैसे, इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि उन्नीस से बड़ा नहीं है। जैसे तेरह को हमने एक से गुणा किया, कितना रहा तेरह, तो भाग गया। फिर माइनस करना, इसको स्टेप सेकंड बोल लो, जिसमें क्या करना है, इसको घटाना है और आगे कोई भी अंक नहीं है तो हम पॉइंट लेंगे, जीरो लिख देंगे। यह स्टेप सेकंड जो है आपका आगे बार बार रिपीट होता रहेगा। अब तेरह को कौन सी संख्या से गुणा करें कि इससे बड़ा नहीं है। जैसे तेरह को हमने चार से गुणा किया, किससे, चार से, कितना गया, फिर माइनस किया, वही स्टेप सेकंड क्या किया था हमने यहाँ, माइनस किया, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख दिया। जैसे तेरह को हमने गुणा किया किससे, छः से, तो भाग गया छः बार। फिर हमने वही घटाना है, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे। ओके, ध्यान क्या रखना है, पॉइंट एक बार ही लगाना, उसके बाद घटाते जो संख्या आएगी उसके साथ जीरो लिखते चलेंगे। ये आपका answer आ गया। Surendra Khilery YouTube पर सर्च करो। तो अभी इस video में संख्या चौदह का divide करने वाले हैं किसमें, उन्नीस में। इसको ऐसे लिख सकते हैं उन्नीस divide चौदह या उन्नीस बटे चौदह। स्टेप फर्स्ट, इसमें हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि किसी भी संख्या का divide की शुरुआत kaise kare. तो चौदह का हम divide कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। क्या ये चौदह से बड़ी है? यस। divide करने की शुरुआत कर देते हैं। कैसे? इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि उन्नीस से बड़ा नहीं आए। जैसे चौदह को हमने एक से गुणा किया, कितना रहा चौदह, तो भाग गया एक बार आ गया चौदह, फिर माइनस किया कितना रहा पाँच। अब आगे divide करने के लिए क्या करेंगे, इसको स्टेप सेकंड कह सकते हैं, जिसमें क्या किया हमने, घटाया, पॉइंट लिया, जीरो लिख दिया। अब इसको जैसे हम तीन से गुणा करते हैं, कितना आ गया बयालीस, फिर हमने घटाया कितना आ गया आठ। यानी ये जो स्टेप सेकंड ये अब आपका बार बार आगे रिपीट होगा। घटाएंगे, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे, समझे? तो बिल्कुल सिंपल है। ओके, बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब इसको कौन सी संख्या से गुणा करें कि इससे बढ़ाना है, लगाओ दिमाग। जैसे हमने इसको पाँच से गुणा किया, कितना गया सत्तर, फिर हमने माइनस करना है, पॉइंट लगा रखा है, जीरो आ जाएगा। लेकिन ध्यान क्या रखना है, माइनस करने पर जो संख्या है वो चौदह से छोटी रहनी चाहिए। चौदह से छोटी है इसका मतलब हमने divide सही किया, चौदह से बड़ी आ रही है इसका मतलब divide में गलती कर दी है। ये भी साथ ही साथ चेक करते चले। 1.35 ये हमारा यहाँ पर answer आ गया। Surendra Khilery YouTube पर सर्च करो। संख्या तेईस का divide करने वाले हैं किसमें, उन्नीस में, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं उन्नीस divide तेईस। पूरा स्टेप बाय स्टेप आसान तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। देखिए जो divide के चिन्ह के बाद लिखी संख्या उसका divide करना होता है, जिसका divide करना होता है इसको हम यहाँ पर लेफ्ट साइड लिखते हैं। स्टेप फर्स्ट, किसी भी संख्या के divide की शुरुआत kaise kare, क्या करें, शुरुआत kaise kare. तो तेईस का शुरुआत kaise करेंगे, देखेंगे क्या दी गई संख्या इससे बड़ी है, नहीं है, तो क्या करेंगे, पॉइंट लेंगे, जीरो लिख देंगे। अब बड़ी है, यस। अब शुरू करते हैं कैसे, इसको एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि एक सौ नब्बे से बड़ा नहीं है, लगाओ दिमाग। तो तेईस को हमने जैसे गुणा किया किससे, आठ से, तीन आठ आठ चौबीस, दो के आ गया सोलह दो अट्ठारह, तो भाग गया कितना आठ बार, कितना गया वन एटी फोर। फिर हमने इसको घटाना होता है, इसको स्टेप सेकंड बोल सकते हैं, जिसमें क्या करेंगे, आगे यही स्टेप रिपीट होगा, घटाएंगे, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे। ठीक है, कितनी बार divide हो रहा है, दो बार। फिर भाई यही सेम स्टेप रिपीट करना है, घटाना है, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो लिख देंगे। ठीक है, ये आपका answer आ गया। फिर ये divide होता रहेगा आगे। ठीक है, Surendra Khilery YouTube पर सर्च करो। संख्या चार का divide करने वाले हैं किसमें, उन्नीस में, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं उन्नीस divide चार या उन्नीस बटे चार। चार का divide हम कब कर पाएंगे, जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। इसको स्टेप फर्स्ट दे दो, जिसमें हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि अपने divide की शुरुआत कैसे करनी है।
तो हमें एक अंक की संख्या तो एक अंक के साथ तुलना करके देखना है, क्या चार से बड़ा है? नहीं। अगला अंक शामिल कर लो, अब बड़ा है, यस। अब हमने चार को एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि उन्नीस से बड़ा ना आए। चलिए, ये यहाँ ज़रूरी नहीं क्योंकि चार का पहाड़ा हम आसानी से बोल सकते हैं, बड़ी संख्याओं के लिए ऐसा करते हैं। चार का पहाड़ा कितनी बार लें कि उन्नीस से बड़ा नहीं है। देखिए एक चौक चौक, बे चौक आठ, तीन चौक बारह, चार चौक सोलह, पाँच चौक बीस। पाँच बार लिया उन्नीस से बड़ा आ रहा है, लेकिन चार बार लेते हैं, कितना? चार बार, कितना आ रहा है? सोलह। फिर हमने घटाना है, कितना आ गया? तीन। अब क्या करें आगे divide करने के लिए, इसको स्टेप सेकंड बोल दो, जिसमें क्या किया हमने, घटाया। अब विचार कर रहे हैं, आगे कोई अंक होता है तो उसको नीचे ले आते हैं, लेकिन यहाँ कोई अंक नहीं, ऐसी स्थिति में पॉइंट लेते हैं, जीरो लिख देते हैं। अब चार का पहाड़ा सात बार लेते हैं, कितना आ जाता है? अट्ठाईस। फिर हमने वही सेकंड स्टेप जो हमने यहाँ किया था वही बार बार आगे रिपीट होगा। क्या करेंगे, घटाएंगे, पॉइंट लगा रखा है तो जीरो आ जाएगा। फिर हो गया आपका पाँच चौक बीस, फिर हमने घटाया जीरो आ गया। ये आपका answer है जो कि अपना इसके इक्वल टू में लिखते हैं।